हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल इंजीनियर्स अड्डा में। और आज हम लेके आए हैं job update airportauthorityofindia के बारे में, AAI के बारे में, कि Junior Executive के लिए यहाँ पे पोस्ट आया हुआ है गेट के थ्रू, यानी कि गेट 2024 में मार्क्स के बेसिस पे airportauthorityofindia में वैकेंसी आई हुई है। तो आइए देखते हैं कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है और क्या सैलरी रहने वाली है, इसमें डिटेल में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि airportauthorityofindia जो है एक मिनी रत्न कैटेगरी की कंपनी है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर आती है, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको ओन करती है। अब बात करते हैं हम लोग वैकेंसी के बारे में। तो यहाँ पे पोस्ट का नाम दिया हुआ है और कितनी वैकेंसी जो उसके बारे में दी हुई है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं यहाँ पे Junior Executive की पोजीशन आई हुई है आर्किटेक्चर के लिए, तीन टोटल पोस्ट है और तीनों जनरल कैटेगरी में है। अब बात करते हैं हम लोग Civil में Junior Executive की जो पोस्ट है वो है टोटल नब्बे वैकेंसी आई हुई है, काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है। जनरल के लिए चालीस, ई डब्ल्यू एस के लिए छः, ओ बी सी के लिए बाईस और एस सी के लिए पंद्रह और एस टी के लिए सात। ऐसे ही बात करें अगर हम इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल में Junior Executive की जो पोस्ट है एक सौ छः पोस्ट आई हुई है और अलग अलग कैटेगरी में जनरल में बावन, ग्यारह ई डब्ल्यू एस में, बीस ओ बी सी में, सोलह एस सी में और सात एस टी में आई हुई है। और बात करें इलेक्ट्रॉनिक्स की तो दो सौ अठहत्तर वैकेंसी आई हुई है टोटल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, एक सौ सैंतीस जनरल में, सत्ताईस ई डब्ल्यू एस में, इकसठ ओ बी सी में, इकतालीस एस सी में और बारह एस एस टी में। अब बात करते हैं हम लोग Junior Executive इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए, तो इसमें तेरह टोटल पोस्ट आए हुए हैं, अट्ठारह जनरल कैटेगरी के लिए, एक हमारा ई डब्ल्यू एस के लिए, तीन हमारा ओ बी सी के लिए, एक हमारा एस सी के लिए, यानी कि जो टोटल वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी आई हुई है। और सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो है इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए और इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स और Civil के लिए आई हुई है। अब बात करते हैं हम लोग कि इसमें क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या फ़ीस रहने वाला है और क्या सैलरी रहने वाली है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो अगर आर्किटेक्चर के लिए हमें अप्लाई करना है Junior Executive की पोस्ट के लिए तो हमें बैचलर डिग्री चाहिए आर्किटेक्चर में किसी भी रजिस्टर्ड काउंसिल से या फिर गवर्नमेंट ऑथराइज यूनिवर्सिटी से। और जो यहाँ पे मेन कैटेगरी है वो लिखा गया architecture and planning GATE paper code A R, यानी कि ये जो पूरा सिलेक्शन होगा वो गेट पेपर गेट के मार्क्स के हिसाब से ही होने वाला है। अब बात करते हैं हम लोग Junior Executive Civil के लिए, इसमें हमें बैचलर्स डिग्री चाहिए Civil इंजीनियरिंग में और इसमें भी गेट का गेट के थ्रू आपके मार्क्स के बेसिस पे होगा। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए हमें बैचलर्स की डिग्री इलेक्ट्रिकल में चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स में और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए हमें चाहिए टेक्निकल इन कंप्यूटर साइंस या फिर IT firm से। यानी कि अगर हमें इन तीनों पेपर में अप्लाई करना है तो कंजिक्यूटिव हमें इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में रहे और गेट के बेसिस पे इसमें भी सिलेक्शन होने वाला है।
अब बात करते हैं कि एज लिमिट क्या रहने वाली है। तो जो एज लिमिट है एक पाँच दो हज़ार चौबीस को जो मैक्सिमम एज है सत्ताईस साल हो, हो यानी कि अगर एक पाँच दो हज़ार चौबीस को सत्ताईस साल से ज़्यादा की उम्र है तो वो कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकता, यानी कि जो मैक्सिमम एज है वो सत्ताईस साल है। और रिलैक्सेशन की बात करें तो एस सी एस टी के लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन है और तीन साल का रिलेशन है रिलैक्सेशन है ओ बी सी के लिए। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स क्या हैं, कब ये एप्लीकेशन ओपन होने वाला है और कब इसका लास्ट डेट है। तो इस डेट का जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो दो अप्रैल से स्टार्ट होगा, यानी कि airportauthorityofindia के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन दो अप्रैल को स्टार्ट हो जाएगा और जो इन डेट है वो एक मई है, यानी कि एक महीने का टाइम है इस फॉर्म को फिल करने के लिए दो अप्रैल से लेके एक मई के बीच में। और अभी इसका स्केड्यूल नहीं आया हुआ है एप्लीकेशन का, तो वो भी जल्दी आ जाएगा। और इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए हमें W W W dot A A I dot A E R O पर जाके इसको करना रहेगा। अब बात करते हैं कि पे स्केल क्या रहने वाला है। तो जो पे स्केल है वो इवन लेवल का रहने वाला है Junior Executive के लिए, यानी कि चालीस हज़ार से लेके एक लाख चालीस हज़ार के बीच में ये सैलरी रहने वाली है। यानी कि अगर कंपनी की बात करें कि कितनी सी टी सी रहने वाली है तो तेरह लाख अप्रॉक्सीमेटली सी टी सी रहने वाली है airportauthorityofindia के लिए। यानी कि अगर हम इस जॉब को अप्लाई करते हैं तो थर्टीन लाख एनुअल हमारी सैलरी आने वाली है। यहाँ पे अब बात करें कि सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहने वाला है, तो जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो आ, पहले ही मैं वीडियो में बता चुका हूँ कि गेट 2024 के बेसिस पे जितने मार्क्स आएंगे उस हिसाब से airportauthorityofindia में आपका सिलेक्शन होने वाला है। और उसके बाद सबसे पहले बात करें कि क्या एप्लीकेशन फ़ीस रहने वाली है, तो जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो तीन सौ रुपये यहाँ पे है। किसी भी कैंडिडेट, कोई भी कैंडिडेट अगर इस फॉर्म को भर रहा है तो तीन सौ रुपये इसमें आ, हमारा क्या है एप्लीकेशन फ़ीस है। और दूसरी सबसे बड़ी बात इसमें है कि जो S C S T candidate हैं अगर उन्होंने अपना अप्रेंटिस इसमें किया हुआ है तो वो क्या करेंगे, एक साल तक अगर इसमें अपना अप्रेंटिस किए हुए हैं तो उनको कोई भी एग्जामिनेशन फ़ीस पेमेंट नहीं करनी है। यानी कि इनको कोई भी यहाँ पे लिखा हुआ है सीधे सीधे कि application fees of three hundred only online paid होगा। और यहाँ पे however the S C S T candidates apprentice who have been successfully complete, completed one year of apprenticeship training in AAI oblique female candidates are exempted from payment of fees। यानी कि जो लोग एक साल की अप्रेंटिस किए हुए हैं airportauthorityofindia में उनको कोई फीस जमा नहीं करना है। तो अब हम बात करते हैं कि जैसे इस ये जो वैकेंसी है काफ़ी अच्छी वैकेंसी आई हुई है और अच्छा मौका भी है airportauthorityofindia में काम करने के लिए। तो ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching, bye.